गर्ल्स पावर लेडिस्ट जिम जहां कार्डियो वेट मेनेजमेंट, फ्लॉर एक्टिविटीज, स्ट्रेंग्थ और पर्सनल ट्रेनि, बेसिक डाइप एंड इंच कार्ड विथ अट्रेक्टिव पैकेज के साथ, जिम ट्रेनिंग कोस पर 20% आप, स्मार्ट ट्रेनिंग प्ल और फुल बोडी चेक अप, साथ ही ब्यूटी पार्लर सर्विस और क्लास पर 30% आउफ, फिट्नेस एंड ब्यूटी लवर्स के पहचान है, फॉर दि वेस्ट रिजल्ट, जॉइन गर्ल्स पावर, बेफिट, बेफैबलस, जॉइन गर्ल्स पावर, बेफिट, बेफैबलस, पर आपको बताएंगे कि आधी रात के बास्ते ही इस तरह से मुम्रा वाइपास, मुम्रा वाइजेक्शन, कल्यान फटा, शेल फटा, नासिक जाने वाला जो रास्ता है, यहाँ पर वड़ी गाडियां जो है, वो काफी ट्राफिक जाम लगी हुई है, तर असल मुम्रा ट् कि ट्राफिक जाम होने की वज़ा क्या है, तो उन्होंने बताया कि भीमंडी के साइट मानपोली इलाके में कोई क्रेन मसीन है, जो खराब हो गई है, और इसी वज़े से यह ट्राफिक जाम की स्थिति बनी हुई है, और लंबा जाम जो है, लगा हुआ है, नासिक रोट पर हैं, दो तो तिन तिन घंटा बता जा रहा है कि यह गाड़िया एक एक ही जगे पर खड़ी है, हाला कि जो आप देखेंगे कि शीर्फाटा के तरब जाने वाला जो रास्ता है, जो याता यात है, ये नॉर्मल चल रहा है, लेकिन उसके बावजूद जो आपको बताएंगे कि नासिक के तरब जाने वाला जो रास्ता है, इसी तरह से ट्राफिक जाम की स्थिती है, घंटो जो है, ड्राइबर इनमें फसे हुए हैं, क्या नाम है आपका? कहा जा रहे थे आप? विमंडी विमंडी जा रहे है अच्छे ट्राफिक जाम हुई है, अभी ट्राफिक जाम की स्थिती है, कब से, किसे, कितने देर तक खासे हुए हैं, अरे दुपाहर से फसा हूँ, बारा बज़े से आथ तो पहर ने आथ तो पहर कहा से निकले से गाड़ी भर के? बिंगलोर से और यहां पर कितने देर में पहुचे हैं? यहां तो पहुचा बारा बज़े थी जाहर ने तब से यही पर है तब से जाम में ही लगा हुआ और भी ट्रॉक ड्राइबर हैं, उच्छे भी हम बात करेंगे लंबी जाम में ट्रक ड्राइबर सकते हुए एक घंटो परिशान है क्या नाम है आपका भई? संतोस राओ संतोस राओ कितने देर से ट्राफिक जाम में आप बारा बज़े से फसे आए साम होने वाला है अभी ना खा यह हमको नेपाल जाना है यह तो लग रहा है यह लग रहा इसी तरह चलेगा तो पूरी राते बीच जाएंगी अभी यह तो नहीं पता है हमको लाइन में लगे हैं बताये जा रहे कि जो भीमंडी मानपुली और बॉम्बेट धाबा वहाँ पर है उसके आत पास में ही कि जानकारी जो मुम्ब्रा पुलिस के ट्राफिक विभाग के इंचार्ज उन्होंने ऐसी जानकारी जी कि वहाँ पर खराब हुआ है जिसकी वजह से आधी रात के बाद से ही नासिक की तरफ जाने वाला जो रास्ता है वो तेखेंगे इसी तरह से ट्राफिक पूरी गाळी हट जो ट्रक ड्राइबर है वो बता रहे कि कोई नेपाल जा रहा है उनको भी इसमें कठिनाईों का सामना करना पड़ रहा है